बुंदेल खंड तब तपस्या और तेज की पावन भूमी है। वर्ष 2017 के बाद UP में डबल इंजन की सरकार और माननीय मुख्य मंत्री यूगी आदित तिनाथ जी ने सालक, रेल, मेट्रो, एर सहित, सभीक शित्रों में विकास को प्राथमिकता दी है। असी कड़ी में जुड़ रहा है बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे करीब 14,850 करोड रुपए की लागत से 296 किलोमेटर लंबा बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे रिकॉर्ड 28 महिनों में बन कर तयार है। जिसका शिला न्यास प्रधान मंत्री जी द्वारा ही किया गया था। हताक हो रही हैं, खेती से जुड़ी संभावनाएं बढ़ी हैं, लोगों का जीवन आसान हुआ है। एक्सप्रेस वे से किसान अब अपने उपज और दुख्ध उत्पादों को बड़े बाजारों तक सरलता से पहुँचा पाएंगे। बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे इस पूरे क्षित्र के जन जीवन में बदलाव लाएगा और यहां के सामान्य जन को बड़े बड़े शहरों जैसी सुविधाओं से जोड़ेगा। अब चित्रकूत, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालॉन और अया के लोग भी आधुनिक एक्सप्रेस वे पर चलेंगे। और क्षित्र के आर्थिक विकास को बल मिलेगा। और यह पावन भूम नए भारत के सपनों का एक एहम केंद्र बन कर उभरेगी। नए भारत का नया उत्तरप्रदेश